Hello everyone, bilateral military exercise with USA. USA के साथ इंडिया जो बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज करता है उसका नाम याद करेंगे। So bilateral military exercise with USA, USA के साथ में जो इंडिया बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज करता है ना उसका नाम याद करेंगे। सो नेवल में अगर हम लोग देखें, पानी में, नेवल में, उसका नाम है सैल्वेक्स। क्या नाम है? सैल्वेक्स। और सैल्वेक्स का फुल फॉर्म क्या होता है? Salvage and explosive ordnance disposal exercise. इसका फुल फॉर्म क्या होता है सैल्वेज का? सैल्वेशन, सैल्वेज, सॉरी, सैल्वेक्स का फुल फॉर्म है salvage and explosive, salvage and explosive ordnance disposal exercise, ordnance disposal exercise, salvage and explosive ordnance disposal exercise, salvage and explosive ordnance disposal exercise, Salvex. Salvex का फुल फॉर्म क्या है? Salvage and explosive ordnance disposal exercise. और आर्मी में जो इंडिया और यूएसए मिलकर के काम करते हैं उसका नाम है दो, एक है युद्ध अभ्यास तेईस, युद्ध अभ्यास तेईस और वज्र प्रहार, युद्ध अभ्यास तेईस और वज्र प्रहार। So bilateral military exercise with USA, USA के साथ में जो इंडिया बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज करता है उसके कुछ नाम से। नेवल में अगर देखें तो उसका नाम है सैल्वेक्स। सैल्वेक्स का फुल फॉर्म क्या होता है? Salvage and explosive ordnance disposal exercise. और आर्मी में अगर है तो एक है युद्ध अभ्यास तेईस और वज्र प्रहार। Bilateral military exercise with Egypt, India का बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज जो है वो इजिप्ट के साथ में जो है उसका नाम क्या है? आर्मी में करता है वो, आर्मी में वो बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज होता है, उसका नाम क्या है? Exercise cyclone one, exercise cyclone one, क्या नाम है उसका? एक्सरसाइज साइक्लोन वन। समझ में आया? So bilateral military exercise with Egypt, army में जो काम करता है उसका नाम है exercise cyclone one. Bilateral military exercise with Saudi Arabia, Saudi Arabia में जो इंडिया बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज करता है वो ऑब्वियसली वो किसके साथ करेगा? नेवल में करेगा। और इसका नाम क्या है? अल मोहेद अल हिंदी तेईस, अल मोहेद अल हिंदी तेईस, अल मोहेद अल हिंदी 23, अल मोहेद अल हिंदी 23। इंडिया जो by military bilateral military exercise करता है सऊदी अरेबिया के साथ में और नेवल में, उसका नाम क्या है? अल मोहेद अल हिंदी 23। Bilateral military exercise Maldives, India जो है वो मालदीव्स के साथ में जो बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज करता है नेवल में, उसका नाम है एक्सरसाइज एकाठा, एकाथा, एकाठा, एकाथा, एकथा, एकाथा। अरे कैसे भी याद करो, एक कट्ठा याद करो, एक कथा याद करो, एक कथा, एक कुछ भी। एक्सरसाइज एकाथा हम याद करेंगे, एकाथा, एक कथा, एक कथा। मालदीव्स में गए एक कथा बना लिए, गदर एक प्रेम कथा, तो मालदीव्स एक कथा, एक्सरसाइज एक कथा। So bilateral military exercise with Maldives, naval में जो करता है उसका नाम क्या है? एक्सरसाइज एक कथा। और आर्मी में जो है उसका नाम है एकुवरिन, एकुवरिन, इकुवरिन, E K U V E R I N, Ekuverin. उसका दिवेही लैंग्वेज, मालदीव्स में कौन सा लैंग्वेज चलता है? दिवेही। और इकुवरिन दिवेही लैंग्वेज है उसका मतलब होता है फ्रेंड्स, ठीक है। सो मालदीव्स में जो बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज होता है ना इंडिया के साथ, वो नेवल में होता है, उसका नाम क्या है? एक्सरसाइज एकथा। और जो आर्मी में होता है उसका नाम है इकुवेरिन, उसका मतलब होता है फ्रेंड्स दिवेही लैंग्वेज में। और bilateral military exercise with UAE, United Arab Emirates, UAE के साथ में जो इंडिया का बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज है उसका क्या नाम है? नेवल में करता है, उसका नाम क्या है? एक्सरसाइज जायद तलवार, एक्सरसाइज जायद तलवार, एक्सरसाइज जायद तलवार नेवल में करता है यूएई, उसका नाम है एक्सरसाइज जायद तलवार। सो रिकैप कर लेते हैं। इंडिया जो bilateral military exercise between India and USA, naval में जो करता है उसका नाम है सैल्वेक्स, फुल फॉर्म है salvage and explosive ordnance disposal exercise. और आर्मी में जो करता है उसका नाम है युद्ध अभ्यास 23 और Vajra Prahar. Bilateral military exercise between India and Egypt, Egypt में जो है आर्मी के साथ में करता है उसका नाम क्या है? एक्सरसाइज साइक्लोन 1। फिर bilateral military exercise with Saudi Arabia, India और सऊदी अरेबिया के बीच में जो बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज नेवल में उसका क्या नाम है? अल मोहेद अल हिंदी 23। Bilateral military exercise with Maldives, naval में जो है उसका नाम है एक्सरसाइज एकथा और आर्मी में जो है उसका नाम है इकुवरिन, जिसका नाम मतलब होता है फ्रेंड्स दिवेही लैंग्वेज में। और बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज यूएई के साथ में जो होता है उसका नेवल में होता है उसका नाम क्या है? एक्सरसाइज जायद तलवार। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।